हाय गाइस, मेरा नाम Nishant है। आज हम क्लास 11th के accounts का नेक्स्ट चैप्टर करेंगे जिसका नाम है Bills Of Exchange. हम इसको पहले समझेंगे कि एक्चुअली में Bills Of Exchange होता क्या है। एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं कि मान लो एक पर्सन है ए और एक पर्सन है बी। अगर ए ने कुछ गुड्स बेचे, कुछ भी गुड्स बेचे बी को, तो ए हमारा कौन हो जाएगा? सेलर, और बी हमारा कौन हो जाएगा? परचेजर। मान लो दस हजार के गुड्स बेचे, तो जैसे हमने journal entries की हुई हैं, तो उसमें इस क्वेश्चन में journal entries ए की बुक में क्या journal entry बनेगी? B's account debit ten thousand to sales account ten thousand. ये एंट्री बनेगी किसके? ए की बुक्स में बनेगी। क्यों? बी क्या है हमारा? रिसीवर है। तो B's account debit to sales account, हमारी सेल हो रही है तो क्या टेन थाउजेंड। अब बी की अकाउंट, बी के बुक्स में क्या बनेगा? जो एंट्री बनेगी वो क्या बनेगी? परचेज अकाउंट डेबिट, क्योंकि एसेट बढ़ रहा है तो इसलिए डेबिट टू एज अकाउंट, क्योंकि हमने किस पे परचेज किया है? इसको अभी क्रेडिट पे बी ने अभी परचेज किया है और ए ने इसको क्रेडिट पे सेल किया है। मान लो इन दोनों के अंदर बात होती है कि सर बी कहता है कि सर मैं आपको जो पैसे हैं वो तीन मंथ्स बाद दूंगा, थ्री मंथ्स बाद मैं आपको पैसे दूंगा। तो अब ए आपको क्या लगता है ऐसे मान जाएगा? ए नहीं मानेगा। ए कहेगा कि सर मेरे को कोई एविडेंस दो कि आप मेरे को जो पैसे हैं वो थ्री मंथ्स बाद दे दोगे। उसमें क्या होता है, अब ए ही कुछ ए मांग रहा है, ए प्रूफ मांग रहा है, तो ए क्या करेगा, एक एक ऐसे नोट बनाएगा, टाइप ऑफ एक स्लिप मान लो, नोट बनाएगा, उसके अंदर लिखेगा जो भी फॉर्मेलिटीज हैं, लिखेगा कि मैंने ऐसे ऐसे करके इसको गुड्स बेचे, किसको? बी को गुड्स बेचे, कितने के? टेन थाउजेंड के गुड्स बेचे, जो भी उसके अंदर रिटर्न होगा। ये एक तरह से एक नोट हो जाएगा एक किसी भी स्लिप पे। अब इसका क्या होता है, ये स्लिप्स एक्चुअली में मिल जाती होती है मार्केट में, इस स्लिप पे लिखवाएंगे। अब ये स्लिप पे अगर मान लो कोई लिख देता है, मान लो ए ने लिख के दे दिया कि बी ने मेरे से ऐसे ऐसे करके टेन थाउजेंड के जो प्रोडक्ट्स थे वो परचेज किए, तो आपको क्या लगता है क्या ये वैलिड है? किसी तरह से वैलिड नहीं है। वैलिड कब तक नहीं है? जब तक इसको बी मान नहीं लेता कि हाँ, कि जो ए ने यहां पर बात लिखी है वो सही है। अब बी मानेगा कैसे? बी कैसे मानेगा? यहां पर साइन करके। बी जब तक यहां पर साइन नहीं करेगा तब तक ये क्रिएट ही नहीं होगा।
ए ने तो साइन कर दिए इस पे कि मैंने ऐसे ऐसे करके इसको गुड्स बेचे हैं, लेकिन ये बनेगा कब? ये जो नोट है ये वैलिड कब होगा? जब इस पे बी साइन करेगा, बी इसको मानेगा। बी कैसे मानेगा? इस पे साइन करके, तब ये जाकर क्रिएट होगा कि मान लो यहां पर ए के साइन हो गए और यहां पर बी के साइन हो गए। तो अब ए ऐसी चीज लिख, कोई भी ऐसा नोट है उसको बी के पास भेजेगा, बी साइन करेगा, उसको एक्सेप्ट करेगा। अब एक बात सोचने वाली है कि जब बी एक्सेप्ट कर लेगा तो ये जो नोट है, ये जो भी स्लिप है, वो बी के पास रहेगी या ए के पास रहेगी? ऑब्वियस सी बात है, ए ने लिखवाया है, ए को ही गारंटी चाहिए, तो किसके पास रहेगी? ए के पास रहेगी। बी के पास क्यों नहीं रहेगी? कि सर मान लो अगर ए कल को केस करने जाता है, बी पैसे नहीं देता, ए कल को केस करने जाता है तो ए क्या कहेगा कि सर पैसे तो मैंने बी से लेने थे और जो ये एविडेंस था वो भी बी के पास है, ये तो बात ही नहीं बनी कोई। तो क्या होगा, ये जो नोट रहेगा किसके पास रहेगा? ये ए के पास रहेगा नोट। ठीक है, अब ए के पास अगर ए ने नोट इशू किया है, ये इसको हम एक्चुअली में क्या कहते हैं? Bills Of Exchange. ये होता है Bills Of Exchange कि इस पे लिखा हुआ है कि हमने ऐसे ऐसे करके गुड्स एक्सचेंज किए थे। अब एक और छोटी सी बात, अब ए के लिए ये क्या चीज होगी? ए के लिए क्या होगा ये? बिल्स रिसीवेबल। बिल्स रिसीवेबल क्यों? क्योंकि ए ने अभी पैसे लेने हैं। बी के लिए क्या होगा ये? बिल्स पेबल, क्योंकि बी ने अभी पे करना है। तो एक ही नोट, एक ही स्लिप, एक ही एविडेंस सेलर के लिए तो क्या है? बिल्स रिसीवेबल, और जो परचेजर है उसके लिए क्या है? बिल्स पेबल। अब यहां पे अब एक, एक छोटी सी एक और बात कि अब बना इसको कौन रहा है? ए बना रहा है, तो ए को हम क्या कह सकते हैं? ये ड्रॉअर है, और बी को ये मिल रहा है तो बी हमारा क्या हो जाएगा? ड्रॉई। तो seller can, seller is a drawer and purchaser is drawee. तो ये दो नई टर्म्स हमारे सामने अब आई हैं। अब बिल्स रिसीवेबल ए के हिसाब से होगा, बिल्स पेबल किसके हिसाब से होगा? बी के हिसाब से होगा। अब जब इशू किया, ये जब हमने Bills Of Exchange अगर इशू किया तो क्या एंट्री बनेगी हमारी? मान लो ये एंट्री है फर्स्ट अप्रैल 2017 की एंट्री है बुक्स के, इसके बुक्स में भी फर्स्ट अप्रैल 2017 को ये एंट्री होएगी। सेम ही डेट पे ये बिल्स अपना एक्सचेंज कर लेते हैं, साइन कर लेते हैं, तो उसकी क्या एंट्री होगी ए के अकाउंट में? सेम ही डे को अगर एक्सचेंज होगा तो क्या एंट्री होगी? बिल्स रिसीवेबल account debit 10,000 to B's account 10,000। अब सेम ही डेट को बी की बुक्स में क्या एंट्री होगी, यहां पे A's account debit to bills payable, इसकी क्या अमाउंट आएगी, 10,000। ये जो एंट्री होगी ये ए में एंट्री होगी और ये बी, बी की बुक्स में एंट्री होगी। अब मान लो मैच्योरिटी की डेट आ जाती है, मैच्योरिटी यानी पेमेंट करने की डेट आ जाती है, 3 मंथ्स के बाद वाली डेट आ जाती है। इसमें एक छोटा सा रूल है कि जब भी हम कुछ समय बाद कुछ पैसे पे करते हैं तो हम थोड़े से टाइम का जो पीरियड जब ओवर हो जाता है तो एक ग्रेस टाइम देते हैं, ग्रेस पीरियड देते हैं। और नॉर्मली जो ग्रेस टाइम होता है वो कितना होता है, 3 डेज का। 3 डेज का हम ग्रेस पीरियड देते हैं। तो अगर मान लो ये bill मैच्योर होगा 3 मंथ्स बाद, यानी कि 1 अप्रैल को अगर हमने bill इशू किया है तो अप्रैल के बाद मई, जून और जुलाई, तो 1 जुलाई को ये bill क्या होगा, मैच्योर होगा। लेकिन अगर जैसे हमने देखा कि हम 3 डेज का ग्रेस पीरियड देते हैं तो इसमें क्या आएगा, 4 जुलाई 2017। तो 4 जुलाई 2017 को जब पेमेंट आएगी, जब एक्चुअली में ये bill मैच्योर होगा 3 मंथ्स बाद, तो हम एंट्री क्या करेंगे इसमें। अब एक छोटी सी एक और बात कि जब एंट्री, पहले एंट्री डिस्कस करते हैं। जब पेमेंट आएगी ए के पास तो क्या आएगी, बैंक अकाउंट डेबिट, क्योंकि पैसे आ रहे हैं, to bills receivable account, to bills receivable account 10,000। Same जब बी पैसे पे करेगा कौन सी डेट को, 4 जुलाई 2017 को, तो हम यहां पे क्या लिखेंगे, bills payable account debit 10,000 to bank account, कितना, 10,000। तो ये जो एंट्री ऐसे बनेगी, यहां पे bill मैच्योर हो गया। अब एक सोचने वाली बात है कि ये जो bill था अभी तक किसके पास था, ए के पास था। अब जब बी पैसे उसको भर देगा ए को, जब बी पैसे भर देगा ए को, तो क्या होगा, ये bill बी ए के पास रहेगा या ये bill बी वापस मांगेगा? ऑब्वियस सी बात है वापस मांगेगा, ताकि इस bill को लेकर वापस कभी ए केस ना कर दे, ताकि ये बी को भी पक्का हो जाए कि मैंने पैसे पे कर दिए हैं। उसके बाद जो bill है बी के पास आ जाएगा, बी उसके बाद उसको फाड़ सकता है, उसको कैसे भी डिस्ट्रॉय कर सकता है। अब इसके अंदर एक छोटी सी बात इन entries के अंदर आप देखो अगर, तो यहाँ पे जो बी का अकाउंट हो रहा है डेबिट हो रहा है, ये सेल्स अकाउंट क्रेडिट हो रहा है, यहाँ पे बी का अकाउंट क्या हो रहा है क्रेडिट, और यहाँ पे क्या हो रहा है डेबिट। यहाँ पे डेबिट हुआ, यहाँ पे क्रेडिट हुआ, क्या ये एक तरह से कट रहा है, कैंसिल हो रहा है? बिल्कुल कैंसिल हो रहा है। अब इसके अंदर देखो बिल्स रिसीवेबल यहाँ पे क्या हुआ डेबिट, बिल्स रिसीवेबल यहाँ क्या हुआ क्रेडिट, जब हमारे पास पैसे आ गए तो ये भी बिल्स रिसीवेबल भी इसके अंदर कैंसिल हो रहा है। एट दी एंड एंट्री क्या रह गई, bank account debit to sales account. मतलब कि नेट रिजल्ट हमारे पास क्या आया कि हमारे पास पैसे आए, किसके बदले आए, सेल के बदले पैसे आए। ये entries हमने प्रोसेस के साथ की कि ये ये एक्शंस हमारे साथ हुए। हम entries करते क्यों हैं कि जो जो भी हमारे बिजनेस के साथ हमने जो जो एक्शन किया होता है उसको हम रिकॉर्ड करते जाते हैं टाइम के साथ साथ। तो हमने टाइम के साथ रिकॉर्ड किया, लेकिन नेट रिजल्ट क्या आया, bank account debit to sales account. उसमें से बी भी निकल गया और उसमें से जो बिल्स रिसीवेबल हमने नाम का एसेट बनाया था वो भी निकल गया। सेम इधर की तरफ ये परचेज अकाउंट डेबिट हुआ, ये ए का अकाउंट क्रेडिट हुआ, यहाँ पे ए का अकाउंट क्या हो गया डेबिट, तो ये आपस में क्या हो गए कैंसल। यहाँ पे बिल्स पेबल क्या हुआ क्रेडिट, यहाँ पे बिल्स पेबल क्या हुआ डेबिट, तो ये आपस में क्या हो गए कैंसिल। नेट हमारे पास जो एंट्री बची वो क्या बची, purchase account debit to bank account, वो ही जो एंट्री हम हमेशा बनाते हैं परचेज करने पर। तो ये एक छोटा सा बेसिक था Bills Of Exchange का कि Bills Of Exchange एक्चुअली में होता क्या है और हम, हम उसकी रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं। तो अब हम एक इसका Bills Of Exchange का एक मेथड डिस्कस करते हैं जिसका नाम है मैच्योरिटी ऑफ bill. इसका एक सिंपल सा क्वेश्चन है, पहले वो देखते हैं क्या कह रहा है कि X sold goods worth rupees ten thousand to Y on first January two thousand sixteen. X ने कुछ गुड्स टेन थाउजेंड के गुड्स सेल किए वाई को फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड सिक्सटीन को। On the same date X draws a bill for ten thousand payable after three months, तीन मंथ का टाइम दिया है और वाई ने उसको एक्सेप्ट भी कर लिया है। तो pass journal entries in the books of X and Y. अब एक्स क्या है हमारा ड्रॉअर, वाई क्या है हमारा ड्रॉई। तो फर्स्ट जनवरी 2016 को क्या एंट्री बनेगी एक्स की बुक्स में, वाइज अकाउंट डेबिट कितने टेन थाउजेंड to sales account. ये तो एंट्री हमने बहुत बार डिस्कस की हुई है, इस पे कोई एक्सप्लेनेशन की जरूरत भी नहीं है। तो वाई की बुक्स में क्या होगा, फर्स्ट जनवरी 2016 को purchase account debit 10,000 to X account, इसकी भी अमाउंट 10,000। अब सेम ही डेट को, सेम ही डेट को bill इन्होंने एक्सचेंज किया 3 मंथ्स के लिए, सेम डेट यानी कि फर्स्ट जनवरी 2016 को। तो यहां पे एंट्री क्या बनेगी, हमने अभी डिस्कस किया, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट कितना, 10,000 टू वाइज अकाउंट कितना, 10,000। कैसे, बिल्स रिसीवेबल हमारा क्या हो रहा है, बिल्स रिसीवेबल हमारा एसेट बन रहा है, एसेट बढ़ रहा है तो डेबिट। और हमने क्या पढ़ा था पर्सनल अकाउंट में कि debit the receiver and credit the giver, Y is the giver here. अब फर्स्ट जनवरी 2016 को क्या एंट्री बनेगी, X account debit, debit the receiver and credit the giver. उस रूल के हिसाब से यहां पे क्या हो रहा है, एक्स डेबिट हो रहा है, और यहां पे क्या आएगा, टू बिल्स पेबल, ये इसकी लायबिलिटी है इसलिए क्रेडिट हो रहा है। अब सेम डेट को इन्होंने एक्सचेंज कर लिया, 3 मंथ्स के बाद जब मैच्योर होगा bill, उस दिन क्या एंट्री होगी, कैश का लेन देन होगा। अब 3 दिन हम ग्रेस भी देते हैं, हमने भी डिस्कस किया, तो 3 मंथ्स कब आएंगे यहाँ पे, तो फर्स्ट मार्च को क्या होगा, bill मैच्योर होगा, लेकिन हम 3 दिन का ग्रेस देते हैं, तो यहां पे क्या डेट बनेगी, फोर्थ अप्रैल 2016। क्या आएगा यहां पे, पैसे किसके पास आएंगे, एक्स के पास पैसे आएंगे, तो क्या आएगा, बैंक अकाउंट डेबिट, या आप कैश भी लिख सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, 10,000 टू बिल्स रिसीवेबल कितना, 10,000। यहां पे फोर्थ अप्रैल 2016 को क्या बनेगी एंट्री, क्या बनेगी, bills payable account debit 10,000 to bank account 10,000।
बिल्स यहां पे हमने ये उल्टा देखो, मैंने भी डिस्कस किया था कि ये इससे कट क्यों रहा है, क्योंकि पहले जब एसेट बढ़ा था, इसका एसेट जब आया था तो डेबिट किया, अब वो एसेट खत्म हो रहा है, किसके थ्रू खत्म हो रहा है, पैसे आने के कारण वो जो एसेट है वो क्या हो रहा है, खत्म हो रहा है, तो इसको हमने बिल्स रिसीवेबल को क्रेडिट कर दिया। सेम इधर बिल्स पेबल हमारा, सॉरी वाई का क्या था, एक लायबिलिटी थी, तो इसको हमने क्रेडिट किया था, अब वो लायबिलिटी खत्म हो रही है तो हमने उसको डेबिट कर दिया। लायबिलिटी कैसे खत्म हो रही है, बैंक में, मतलब कि एक तरह से उसके पैसे पे करने से उसकी लायबिलिटी खत्म हो रही है, तो हमने बैंक अकाउंट को क्रेडिट कर दिया। ऐसे भी कह सकते हैं कि उसने पैसे दिए तो हमने उसको बैंक अकाउंट को क्रेडिट कर दिया। तो ये जो मेथड था वो था हमारा मैच्योरिटी ऑफ bill का सिंपल, जैसे हमने जो लास्ट एग्जांपल डिस्कस किया था, जो हमने इंट्रोडक्शन किया था, सेम वही चीज है। तो अब एक नेक्स्ट मेथड डिस्कस करते हैं जिसका नाम है डिस्काउंटिंग ऑफ bill. क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन के हेल्प से हम इसको समझेंगे कि डिस्काउंटिंग ऑफ bill होता क्या है। X sold goods to Y for rupees twenty thousand on first April two thousand sixteen, twenty thousand के। Y accepted the bill on the same date payable after four months. चार महीने का टाइम दिया है किसको, वाई को पेमेंट पे करने के लिए। X discounted the bill on first May two thousand sixteen, यानी कि एक महीने बाद उसने bill डिस्काउंट करा लिया। जो भी बताता हूं मैं आपको डिस्काउंट होता क्या है। At twelve percent pass journal entries in the books of X and Y. एक टाइमलाइन समझ लो कि ये है फर्स्ट अप्रैल 2016 और ये है हमारी ड्यू डेट जो चार फोर मंथ्स बाद है। फोर मंथ्स बाद यानी कि अगस्त में, फर्स्ट अगस्त को क्या होगा, ये ड्यू होगा, लेकिन हम थ्री डेज की ग्रेस देते हैं तो ये क्या हो जाएगा, फोर्थ अगस्त हमारी क्या हो जाएगी ड्यू डेट। अब एक महीने बाद यहां पे फर्स्ट मई को ये क्या होता है, bill डिस्काउंट करा लेता है। कौन, एक्स। डिस्काउंट कराने का मतलब क्या है कि मान लो ये एक्स है, एक्स पर्सन है, इसके पास bill है ट्वेंटी थाउजेंड का, ट्वेंटी थाउजेंड का इसके पास bill है और ये जाता है बैंक के पास कि सर मेरे को पैसों की जरूरत अभी है तो आप मुझे कुछ पैसे दे दो। बैंक कहता है कि एक्स साहब आपको पैसे किस बात के दे दें? वो कहता है कि सर मेरे पास ये bill है जिस पे वाई के साइन हुए हैं कि मैंने उससे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज लेने हैं।
तो इस बेसिस पे क्या है कि जो बैंक है वो एक्स को पैसे दे देता है। अब सोचने वाली बात है कि बैंक बीस हजार का bill लेकर क्या बीस हजार ही उसे देगा? नहीं, बीस हजार नहीं देगा, कभी भी पूरे के पूरे पैसे नहीं देगा। क्योंकि बैंक को इसमें क्या फायदा हुआ कि बैंक को अगर तीन महीने बाद उसको अगर पैसे मिलेंगे, यहां पे अगर उसने आज यहां पे बैंक ने यहां पैसे दे दिए, उसको यहां पैसे मिलेंगे मेन वाई से, तो उसको फायदा क्या हुआ? बीस हजार के ही दे देगा और बीस हजार ही उसको मिलेंगे। तो इसमें बैंक का फायदा क्या हुआ? वो अपना फायदा कहां देख रहा है? यहां पे ट्वेल्व परसेंट पे। अब मान लो कुछ जो है, मान लो बैंक जो कुछ है चार्जेस चार्ज लेगा इससे, उसके, उसका, उसको क्या कहते हैं? Discounting charges. जो चार्जेस बैंक लेगा इस पर्सन से bill को डिस्काउंट करने के लिए, आज पैसे देने के लिए, उस चार्जेस को हम क्या कहेंगे? Discounting charges. अब डिस्काउंटिंग चार्जेस कैसे निकालते हैं? मान लो ट्वेंटी, मान लो क्या ट्वेंटी थाउजेंड का जो bill है उसका ट्वेल्व परसेंट उसने बोला कि ट्वेल्व परसेंट पे उसने पैसे लिए हैं। अब एक सोचने वाली बात है, हाँ एक छोटी सी बात बता दूं, जो यहां पे परसेंटेज होती है वो पर एनम की होती है हमेशा। यहां पे जो परसेंटेज होती है वो कितने की होती है? पर एनम की होती है। अब एक सवाल उठता है कि ये जो टाइम है वो है वन मंथ का और ये जो टाइम है ये है थ्री मंथ्स का। जो ट्वेल्व परसेंट जो लगेगा ट्वेंटी थाउजेंड पे वो वन मंथ पे लगेगा या थ्री मंथ्स पे लगेगा या फोर मंथ्स पे लगेगा। इस पे जो ट्वेल्व परसेंट लगेगा वो थ्री मंथ्स पे लगेगा। क्यों? क्योंकि बैंक को पैसे इस टाइम थ्री मंथ्स के बाद मिलेंगे। वन मंथ का और फोर मंथ्स का तो कोई रिलेशन ही नहीं है। थ्री मंथ्स के बाद बैंक को पैसे मिलेंगे, इसलिए जो वो इंटरेस्ट चार्ज करेगा वो कितने टाइम का करेगा? थ्री मंथ्स का इंटरेस्ट चार्ज करेगा। तो इसकी क्या वैल्यू आ जाएगी? सिक्स हंड्रेड, जो हमारे क्या है? Discounting charges. अब सिक्स हंड्रेड के जो डिस्काउंटिंग चार्जेस है, बैंक कैसे चार्ज करेगा? बैंक कैसे चार्ज कर देगा? ट्वेंटी थाउजेंड में से सिक्स हंड्रेड निकाल कर नाइनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड किसको दे देगा? एक्स को दे देगा। नाइनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड एक्स को दे देगा। अब एक और बात, एक्स ने अगर पैसे ले लिए हैं कितने? नाइनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड, तो अब जब ड्यू डेट को वाई जब पैसे देगा किसको देगा? एक्स को देगा या बैंक को देगा? ऑब्वियसली बात है, bill किसके पास है इस समय? बैंक के पास है। तो Y will pay to the bank, not to the X. Y किसको पैसे पे करेगा? किसको? बैंक को पैसे पे करेगा, क्योंकि इस समय जो bill है वो किसके पास है? बैंक के पास है। तो आओ अब इसकी जो entries हैं वो डिस्कस करते हैं। तो अब एक्स की बुक में पहली एंट्री फर्स्ट अप्रैल 2016 को क्या होगी? हर बार की तरह वाइज अकाउंट डेबिट कितना? 20,000 टू सेल्स अकाउंट कितना? 20,000। सेम ही डेट को वाई क्या रिकॉर्ड करेगा? परचेज अकाउंट डेबिट कितना? 20,000 to X account, same amount 20,000। Same he day को इन्होंने bill एक्सचेंज किया, सेम डेट यानी कि फर्स्ट अप्रैल 2016 को क्या आ जाएगा? मैं बिल्स रिसीवेबल को बी आर लिख रहा हूं यहां पर शॉर्ट में, bill receivable account debit 20,000 to किसका? वाइज अकाउंट कितना आ जाएगा? 20,000। यहां पे X account debit 20,000 to bills payable को मैं बीपी लिख रहा हूं, बिल्स पेबल अकाउंट कितना आ जाएगा यहां पे भी 20,000। अब जो एंट्री आती है वो इस क्वेश्चन में नहीं है, नहीं है जो हमने भी डिस्कस किया डिस्काउंट। कब डिस्काउंट करवाया उसने? हमने डिस्कस किया था फर्स्ट मई को, एक महीने बाद उसने क्या है जो bill डिस्काउंट करवाया 12% पे, ये रहा फर्स्ट मई 2016 को। अब फर्स्ट मई 2016 को किसके बुक्स में रिकॉर्डिंग होएगी? ऑब्वियसली बात है एक्स ने जो क्या है bill डिस्काउंट करवाया है उसके बुक्स में रिकॉर्डिंग होगी। उसको पैसे मिले तो क्या होगा? बैंक अकाउंट डेबिट कितने मिले? 19,400। पैसे कितने मिले? 19,400। 600 रुपये उसने क्या पे किया? डिस्काउंटिंग चार्जेस पे किए उसने, उसको भी हम डेबिट करेंगे 600। To bills receivable, bill receivable उसने दे दिया बैंक को, कितना? 20,000। 19,400 प्लस 600 कितना हो जाएगा? 20,000। तो ये एंट्री पूरी बिल्कुल सही आ गई। अब फर्स्ट मई 2016 को वाई क्या कर रहा है? वाई कुछ भी नहीं कर रहा, वाई का इसकी, इसके एक्स से कोई भी अब इस समय कोई लेना देना नहीं है। उसका कब लेना देना होगा? 4 मंथ्स बाद। तो वाई की बुक्स में हम क्या लिख सकते हैं? No entry.
As on date of first May 2016। अब सर समय आ जाता है ये फोर मंथ्स के बाद वाला, फोर मंथ्स वाला, फर्स्ट अप्रैल को, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, अगस्त फर्स्ट अगस्त को ये क्या होगा, bill मैच्योर होगा। मैच्योर होगा, हम तीन दिन का जो ग्रेस देते हैं, तो इसमें एक्स की बुक में कौन सी डेट को, फोर्थ अगस्त को जो हमारी ड्यू डेट है उसमें कोई एंट्री होगी क्या? कोई भी एंट्री नहीं होगी, क्योंकि एक्स ने तो अपने पैसे ले लिए हैं बैंक से। अब हमने डिस्कस किया था कि वाई किसको पैसे देगा, बैंक को पैसे देगा, तो यहां पे रिकॉर्डिंग होगी फोर्थ अगस्त को, यहां पे रिकॉर्डिंग होगी। क्या रिकॉर्डिंग होगी? Bill payable account debit, credit किया था यहां पे डेबिट ट्वेंटी थाउजेंड, टू क्या आ जाएगा यहां पे बैंक अकाउंट, क्योंकि उसने पेमेंट करी है ट्वेंटी थाउजेंड, और यहां पे ये क्वेश्चन खत्म। तो डिस्काउंट ये चीज होती है कि जिस जो ड्रॉअर होता है वो बैंक के पास चला जाता है कि सर मेरे को आज पैसे दे दो, जो आपके चार्जेस हैं ट्वेल्व परसेंट थे जैसे इसमें, वो अपने चार्ज कर लो, मेरे को पैसे दे दो, और आपको ये पर्सन जो ड्रॉई है वो एक ड्यू डेट को, एक स्पेसिफिक डेट को पैसे वापस कर देगा। तो नेक्स्ट मेथड है एंडोर्समेंट ऑफ bill. एंडोर्समेंट का मतलब होता है ट्रांसफर। ट्रांसफर करने को हम क्या कहते हैं, एंडोर्समेंट। क्वेश्चन पढ़ते हैं, X sold goods worth rupees fifteen thousand to Y on first January two thousand sixteen and Y accepted the bill on the same date. On first February two thousand six X endorse the bill to his creditor Z. Bill period was seventy five days, journalise in the books of X, Y and Z. होता क्या है एक्चुअली में कि एक्स गुड्स से अपने जो गुड्स है वो सेल करता है वाई को फिफ्टीन थाउजेंड के फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड सिक्सटीन को। bill इनमें सेम डेट को एक्सेप्ट हो जाता है, वाई एक्सेप्ट कर लेता है। उसके बाद फर्स्ट फरवरी को, यानी कि पूरे एक महीने बाद एक्स क्या करता है, अपने क्रेडिटर के पास जाता है जिसका क्या नाम है, जेड, कि सर ये लो bill, मैंने आपके पैसे देने थे, आप पैसे नहीं लेकर मान लो पंद्रह हजार रुपए एक्स ने देने थे, तो अब वो पन-, एक्स ने पंद्रह हजार रुपए ना देकर उसको वो bill दे दिया कि सर ये लो, ये स्पेसिफिक डेट को ये मैच्योर हो जाएगा, तो जो मे-, जो वाई है वो आपको पैसे पे कर देगा। ये होता है सिर्फ ट्रांसफर, सिंपल सा ये एक ट्रांसफर है कि उसने अपने क्रेडिटर को bill दे दिया। अब इसकी journal entries करते हैं। फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड सिक्सटीन एक्स की बुक में क्या होगा जो हर बार होता है, वाइज अकाउंट डेबिट फिफ्टीन थाउजेंड, to sales account 15,000। Same date को यहां पे क्या होगा, purchase account debit 15,000 to X account 15,000। Z को कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो अभी सीन में आया ही नहीं है, तो इस डेट को Z की बुक्स में कोई एंट्री नहीं होगी। अब bill एक्सेप्ट हो जाता है फर्स्ट जनवरी 2016 को, bill एक्सेप्ट हो जाएगा तो क्या आ जाएगा, bills receivable account debit 15,000 to Y's account, same amount 15,000। Same date को यहां पे क्या होगा, X account debit 15,000 to bills payable account 15,000। इस दिन इसको कोई फर्क पड़ेगा Z को? इस दिन भी अभी तक कोई फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि ये अभी सीन में आया ही नहीं है। ये सीन में कब आएगा? फर्स्ट फरवरी 2016 को। अब जाकर ये सीन में आएगा जब X जो bill है वो एंडोर्स करा लेगा, किसको? Z को, जो ये है bill अपना दे देगा। अब फर्स्ट फरवरी 2016 को क्या एंट्री होगी? क्या है, Z को हमने bill दिया है, पर्सनल, पर्सन क्या होता है, debit the receiver and credit the giver. तो Z account debit 15,000 to bills receivable, क्योंकि ये bill अपना दे रहा है, इसका एसेट था, एसेट कम हो रहा है, किसका, एक्स का, तो 15,000 यहां पे ये हो जाएगा। वाई को कोई फर्क पड़ेगा? वाई इस बार सीन में है ही नहीं, तो यहां पे नो एंट्री, इसकी वाई की अकाउंट में कोई भी एंट्री नहीं होगी। लेकिन अब जेड के अकाउंट में एंट्री होगी। जेड के अकाउंट में सेम जो पर्सनल अकाउंट वाला हमने लगाया था, क्या हो जाएगा, bills receivable account debit 15,000, debit the receiver and credit the giver to X account 15,000। इसका एसेट बढ़ रहा है बिल्स रिसीवेबल नाम का, तो ये डेबिट कर रहा है। कौन सी डेट को? फर्स्ट फरवरी 2016 को। अब जब bill मैच्योर होगा, कब? 75 डेज का। अब हमें मैच्योरिटी की डेट निकालनी है। इस क्वेश्चन में ये भी एक नई चीज है कि हमें मैच्योरिटी की डेट निकालनी है। कैसे निकालेंगे? फर्स्ट जनवरी हम पहले लेंगे 30 डेज, वैसे जनवरी में 31 डेज होते हैं, हम 30 डेज लेंगे क्योंकि फर्स्ट जनवरी को हम इंक्लूड नहीं करेंगे। तो 30 डेज हो जाएंगे किसके? जनवरी के।
उसके बाद फरवरी के कितने होंगे, ध्यान रखना 2016 लीप ईयर था, 29 डेज फरवरी के, प्लस पीछे के कि, अगर इसको 75 में से माइनस करेंगे कितना रह जाएंगे, 16 डेज मार्च के मंथ के। अब इस हिसाब से क्या आ जाएगा, 16 मार्च हमारी ड्यू डेट आ गई, लेकिन हम 3 दिन का ग्रेस पीरियड देते हैं तो ये भी प्लस थ्री हो जाएगा और हमारी ड्यू डेट क्या आ जाएगी, 19 मार्च। अब 19 मार्च को इसको कोई फर्क पड़ेगा क्या, एक्स को, एक्स को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसने अपना काम कर दिया, इसने bill एंडोर्स करा लिया, किसको दे दिया, जेड को bill दे दिया। तो इस दिन, किस दिन, 19 मार्च को 2016 को इसकी बुक्स में कोई एंट्री नहीं होगी, ये अपना आराम से घर पे बैठेगा। अब इसने पे करना है वाई ने, तो 19 मार्च 2016 को वाई क्या करेगा, बिल्स पेबल अकाउंट डेबिट कितना, 15,000 टू बैंक अकाउंट, चाहे बैंक कर लो चाहे कैश कर लो, आपकी मर्जी है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन में मेंशन नहीं है। अब इसके पास पैसे आएंगे तो ये क्या रिकॉर्ड करेगा इस डेट को, bank account debit to bills receivable कितना, 15,000। ये हो गया हमारा एंडोर्समेंट ऑफ bill. ये क्वेश्चन था बिल्कुल सिंपल सा, डिस्काउंटिंग वाला था, उसमें थोड़ा सा ट्रिक था। इसके अंदर सिर्फ ये अपने एक जो क्रेडिटर है उसको bill दे देता है कि आप सर संभाल लो, जब ड्यू डेट आएगी आप तब उससे पैसे ले लेना। और एक छोटी सी ये चीज थी 75 डेज वाले की कैलकुलेट कैसे करते हैं ड्यू डेट, लीप ईयर वगैरह हमेशा ध्यान रखना, क्वेश्चन में कंफ्यूज करने के लिए आ सकता है। और डेट अगर आपने गलत लिखी, हो सकता था आप सिक्स, चलो आपको लीप ईयर याद होता, आप लीप ईयर के चक्कर में हो सकता है कि आप 3 डेज का जो ग्रेस पीरियड भूल सकते हो। तो ये दोनों चीजें बिल्कुल ध्यान रखनी है, अगर आपने डेट गलत लिखी तो आपके मार्क्स कट सकते हैं। तो गाइस इसका फोर्थ और जो लास्ट मेथड है वो है bill sent for collection. Bill sent for collection हम किसके पास भेजेंगे कलेक्शन के लिए, हम बैंक के पास भेजेंगे कलेक्शन के लिए। इसके अंदर कोई डिस्काउंट नहीं है, कोई कुछ नहीं है, कोई बैंक पैसे नहीं देगा उस bill के। सिर्फ एक सिंपल किसी भी कारण से एक्स जो है वो बैंक को bill भेज देता है कि सर ये bill आप अपने पास रखिए। हो सकता है कि उसके पास घूमने का उसको डर हो, हो सकता है कि जब उसने पैसे लेने हो तो वो वहां पे अपने बिजनेस पे प्रेजेंट ना हो या कहीं पे भी गया हुआ हो, या उसको पैसे क्या हो बैंक में चाहिए, तो इसका कोई भी कारण हो सकता है, कोई भी छोटा मोटा कारण हो सकता है। सिंपल सा क्वेश्चन है बिल्कुल, सिर्फ इसके अंदर नया ये है कि जो एक्स है, जो भी ड्रॉअर है, वो bill कलेक्शन के लिए किसको भेज देगा, बैंक को भेज देगा। तो आओ क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या कहता है, X sold goods worth rupees 6000 to Y, Y accepted the bill for the same on 1 April 2017।
ऑन फर्स्ट मई, मतलब कि एक महीने बाद X sent the bill for collection to bank, collection के लिए बैंक के पास भेज दिया। The bill was met on maturity that is fourth July 2017। Fourth July 2017 को वो क्या हो गया, मैच्योर होगा। Pass journal entries in the books of X and Y. हर बार की तरह फर्स्ट अप्रैल 2017 को जब सेल हुई तो क्या एंट्री होगी एक्स के बुक में, एक्स की बुक्स में, वाइस अकाउंट डेबिट कितना, 6000 टू सेल्स अकाउंट कितना, 6000। वाई की बुक में सेम डेट को क्या एंट्री होगी, purchase account debit 6000 to X account 6000। Same he date को bill एक्सचेंज कर लिए, फिर से वही एंट्री फर्स्ट अप्रैल 2017 को bills receivable account debit 6000 to Y account 6000। अब यहां पे X account debit to bills payable, दोनों में अमाउंट क्या आएगी, 6000। अब आता है फर्स्ट मई को जब bill जो है एक्स कलेक्शन के लिए भेजता है बैंक को, फर्स्ट मई 2017, इसमें क्या हम लिखेंगे, bill sent for collection debit 6000 to bills receivable account. अब देखो हमें पता कैसे, इस एंट्री से हमने यहाँ पे बैंक क्यों नहीं किया, हमने बैंक को ये भेजा bill कलेक्शन के लिए, बैंक क्यों नहीं क्रेडिट किया, क्योंकि हमारे पास पैसे थोड़ी आए हैं। हमने तो बिल्स रिसीवेबल, जो bill वैसे का वैसे हमने बैंक को भेज दिया। यहाँ पे bill रिसीवेबल डेबिट हुआ था, यहाँ पे क्रेडिट हो गया, सिंपल। सिर्फ bill बैंक को भेजा है, उससे पैसे नहीं लिए। अब एक्स ने अगर bill बैंक को भेजा है, उससे पैसे नहीं लिए, कुछ भी किया एक्स ने, वाई को कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस डेट को नो एंट्री वाई की बुक्स में। अब मैच्योरिटी का टाइम आता है फोर्थ जुलाई 2017। फोर्थ जुलाई 2017 को जब एक्स के पास पैसे आएंगे तो क्या होगा, बैंक अकाउंट डेबिट। अब एक सोचने वाली बात है, क्रेडिट हम हमेशा क्या करते हैं, to bills receivable. Bills receivable credit नहीं करेंगे यहां पे, क्योंकि बिल्स रिसीवेबल एक बार डेबिट हो गया, एक बार क्रेडिट हो गया, बिल्स रिसीवेबल तो है ही नहीं कहीं पे। हमने बिल्स रिसीवेबल को जब क्रेडिट किया तो हमने डेबिट क्या किया, bill सेंट फॉर कलेक्शन। तो अब इसको वापस से कैंसिल करने के लिए क्या करेंगे, to bill sent for collection कितना, 6000।
बिल्स रिसीवेबल क्यों नहीं हुआ मैं फिर से बता देता हूं। बिल रिसीवेबल पहले कैंसिल हो चुका है। बिल हमने किसको भेज दिया है? बैंक को। किस नाम से भेज दिया है? Bill sent for collection account को डेबिट कर दिया था, तो अब उसको क्रेडिट करना है क्योंकि हमारे पास पैसे आ चुके हैं। अब ये पैसे किसको पे कर रहा है? बैंक को पैसे पे कर रहा है। तो यहां पे क्या होगा? Bills payable account debit 6000 to bank account, कितनी? 6000। तो ये तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था एक तरह से, जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस किया था उसकी तरह से सिर्फ एक बिल बैंक को भेज दिया। तो गाइज ये चार मेथड थे जो Bills Of Exchange के होते हैं, जो रिकॉर्ड करने जो तरीके होते हैं Bills Of Exchange के, ये ये इवेंट्स हो सकते हैं। Bills Of Exchange में सिर्फ यही था। नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, इसी चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चंस जो टफ हैं, जो हो सकता है कि आपको एग्जाम में कंफ्यूज करें, उनको डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।